हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज की recipe है Egg Roll की। आज मैं आप सबको Egg Roll बना के बताऊंगी। बहुत ही टेस्टी बनेगा और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट इसका रोटी बनेगा। अगर आप कोई रोल बनाने के लिए काठी रोटी बनाते हैं और काठी रोटी सॉफ्ट नहीं बनता है, वो हार्ड हो जाता है, तो इस recipe को आप पूरा देखिएगा। एकदम सॉफ्ट और एकदम बढ़िया सा काठी रोटी बना के बताऊंगी, बिना बेकिंग पाउडर, बिना बेकिंग सोडा और बिना दही डाले। आप इसे बिना मैदा का भी बना सकते हैं, आटे से सिर्फ बना सकते हैं। बहुत ही बढ़िया है काठी रोटी बनके तैयार होता है और ये आप देख पा रहे हैं कितना सॉफ्ट है। ऐसा नहीं है कि गर्म में सॉफ्ट है, ये ठंडा होने के बाद भी इतना ही सॉफ्ट बना रहेगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम Egg Roll के लिए मसाला तैयार कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें सैलेड डाल के बना सकते हैं, पर मेरे बच्चे सैलेड नहीं खाना पसंद करते हैं, तो इसे हम थोड़ा सा भून लेते हैं। तो पत्ता गोभी, शिमला मिर्च और गाजर और प्याज, हरा मिर्च, ये सब मैं काट के रखी हूँ। कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल दी और प्याज और हरा मिर्च को एक ही साथ डाल दी। इसको मैं थोड़ा सा भून लेती हूँ। जब प्याज थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए फिर हम इसमें ये जो पत्ता गोभी, शिमला मिर्च और गाजर को बारीक काट के रखे हुए हैं, ये सबको एक ही साथ डाल देते हैं और ये सबको हम तीन से चार मिनट के लिए भून लेंगे। अगर आप अपने लिए बना रहे हैं तो पत्ता गोभी, गाजर, खीरा, प्याज ये सब सैलेड में यूज़ करने वाला सब्जी है और कच्चा खाने वाला सब्जी है। तो आप कच्चा खाना पसंद करते हैं तो इसे इस प्रोसेस को करने की ज़रूरत नहीं है, सब्जी को आपको भूनने की ज़रूरत नहीं है। सैलेड काट लीजिएगा, थोड़ा सा नमक, चाट मसाला और नींबू का रस डाल के आप सैलेड भी Egg Roll में फील कर सकते हैं। तो मैं सब्जी भून रही हूँ बच्चों की वजह से, क्योंकि बच्चों कच्चे नहीं खाते हैं। तो इसमें मैं एक कटा हुआ टमाटर डाली हूँ अभी और स्वाद अनुसार नमक डाली हूँ। जब सब्जी बना ही रही हूँ तो थोड़ा चटपटा बना लेती हूँ। तो अभी मैं इसमें सूखा मसाला डाल रही हूँ, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर और धनिया पाउडर। ये सब डालने के बाद दो तीन मिनट के लिए हम फिर से सब्जी को भून लेंगे और इस तरीके से बढ़िया सा चटपटा सब्जी बन जाता है। इसे आप अगर Egg Roll में नहीं यूज़ करना चाहते तो रोटी चावल के साथ भी खा सकते हैं। अभी मैं इसमें आधा चम्मच के जितना गरम मसाला डाली हूँ और अब मैं इसमें थोड़ा सा मैगी का मैजिक मसाला डाली हूँ। थोड़ा सा धनिया पत्ता भी डाल देते हैं और बढ़िया से मिला लेंगे। एक दो मिनट के लिए और सब्जी को पका लेते हैं और अब हमारा सब्जी बनके तैयार है। गैस बंद कर देंगे और अब हम चलते हैं आगे की तैयारी करने। तो ये देखिए बहुत बढ़िया सी सब्जी बनके तैयार हो गई है। तो अब हम आटा लगा लेंगे। काठी रोटी के लिए आटा लगा लेते हैं। तो दो कटोरी मैं गेहूं का आटा ले रही हूँ। एक बड़ा सा बर्तन ले लेंगे, उसमें हम दो कटोरी गेहूं का आटा डाल लेते हैं। इसी के साथ दो कटोरी मैदा भी डाल लेंगे।
जितना आटा लिए हैं उतना ही मैदा भी लिए हैं। आप चाहे तो सिर्फ मैदा या सिर्फ गेहूं के आटा से भी ये रोटी बना सकते हैं। मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक डाली हूँ, आधा चम्मच जितना चीनी डाली हूँ और एक चम्मच के जितना तेल डाली हूँ। सबको बढ़िया से मिला ली। अब हम आटा गूँथेंगे दूध से। पानी की जगह पे आप दूध से आटा गूँथिएगा, बहुत ही सॉफ्ट और बहुत बढ़िया रोटी बनता है। इसमें आपको बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा, दही डालने की ज़रूरत नहीं है। बहुत बढ़िया ये सॉफ्ट रोटी बनेगा। और सेकने का भी मैं टिप्स बताऊंगी, जिस तरीके से मैं सेकती हूँ उस तरीके से आप सेकिएगा, बहुत ही बढ़िया रोटी बनके तैयार होता है। तो ये देखिए एकदम सॉफ्ट मैं आटा लगा ली। अब मैं इस आटे से लोई काट लेती हूँ। तो लोई हम जैसे रोटी के लिए काटते हैं ना, उससे थोड़ा बड़ा काटेंगे, क्योंकि काठी रोटी बना रहे हैं और इससे हम Egg Roll बनाएंगे तो थोड़ा बड़ा रहेगा तो अच्छा रहेगा फील करने में। तो इसलिए थोड़ा सा लोई बड़ा लीजिएगा और हथेली पे घुमा के चिकना कर लीजिएगा। थोड़ा सा इसके ऊपर आटा या मैदा छिड़क लीजिएगा सूखा, और इसके बाद इसे हमें बेलना है। बहुत बढ़िया से इसे हम एकदम पतला बेलेंगे। आप इसे जितना पतला बेल सकते हैं, जितना बड़ा बना सकते हैं उतना बड़ा आप इसे बेल लीजिएगा। तो ये देखिए इतना पतला मैं बढ़िया सा बड़ा बेल के रख ली। अब इसे हाथ पे एक दो बार इस तरीके से उलट पलट के और थोड़ा सा बढ़ा लेंगे, इससे और ये पतला हो जाएगा। अब ये देखिए गैस पे मैं तवा गरम होने के लिए रखी हूँ। तवा को बहुत बढ़िया से गरम करना है, जब तक कि तवे में से धुआं ना निकलने लगे तब तक आप तवा को एकदम बढ़िया से गरम कर लीजिए। फिर थोड़ी देर के लिए गैस का फ्लेम कम कर दीजिए, उसके ऊपर आप रोटी डाल दीजिए और गैस का फ्लेम फिर से हाई कर दीजिए। इसमें फटाफट से आपको तेल लगाना है या बटर या तेल जो आप लगाना चाहते हो वो लगा लीजिए दोनों तरफ से, और इसे फटाफट से उलटते पलटते हुए आपको एक से डेढ़ मिनट में ही ये रोटी पका लेना है। गैस का फ्लेम हाई करके जब आप रोटी पकाएंगे ना तो ये बहुत जल्दी पक जाता है और इतना पतला बेलिएगा तो ये फटाफट से पक जाता है। ऐसा नहीं है कि कच्चा रह जाएगा, ये बढ़िया से पक जाता है। तो गैस का फ्लेम हाई करके ही ये काठी रोटी को आप सेकिएगा, तभी ये रोटी सॉफ्ट बना रहेगा। जैसे हम थेपला बनाते हैं तो गैस का फ्लेम हाई रखते हैं और फटाफट से बनाते हैं ना, वैसे ही आपको काठी रोटी के लिए भी गैस का फ्लेम हाई ही रखना होगा और आपका हाथ फटाफट चलाना होगा, तभी ये सॉफ्ट बनता है, नहीं तो ये हार्ड रोटी हो जाता है और खाने में रोल मज़ा नहीं आएगा। तो इस टिप को आप अपना के देखिएगा, आपका काठी रोटी बहुत ही बढ़िया बनेगा। आप ऐसा भी कर सकते हैं, पाँच छः रोटी को बेल के रख लीजिएगा, उसके बाद इसे सेक लीजिएगा, क्योंकि सेकने में टाइम बिल्कुल कम लगता है तो ये फटाफट से आपको हाथ चलाना होगा। तो इसलिए आप रोटी को पाँच छः एक ही साथ बेल के रख लीजिए और जल्दी जल्दी इसे सेक लीजिएगा। तो इस तरीके से मैं फटाफट से सारा रोटी को सेक लेती हूँ। आप देख पा रहे हैं कितना बढ़िया हमारा रोटी बन रहा है, एकदम सॉफ्ट और एकदम वाइट ये दिख रहा है। और आप देख पा रहे हैं ऐसा नहीं है कि ये कच्चा है, आपको देखने से ही पता चल रहा होगा कितना बढ़िया ये सिका है। तो गैस का फ्लेम हाई रखिएगा और फटाफट से सेकिएगा। एक से डेढ़ मिनट में आपको एक रोटी सेक लेनी है। ये देखिए इसका सॉफ्टनेस।
अब मैं Egg Roll बना लेती हूँ। तो गैस पे कढ़ाई डाल दी गरम होने के लिए, एक चम्मच इसमें तेल डाल के गरम होने देते हैं। अभी हम egg फोड़ के रख लेते हैं एक बाउल में और इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर डालेंगे, थोड़ा प्याज डालेंगे, हरा मिर्च और हरा धनिया पत्ता, ये सब डाल के अच्छे से इसे हम फेंट लेते हैं। आप चाहे तो दो तीन अंडा का भी एक साथ बना सकते हैं, पर मुझे उतना मोटा और बड़ा नहीं बनाना था, इसलिए मैं एक ही अंडा का आमलेट बना रही हूँ। तो ये देखिए कढ़ाई में चारों तरफ हम तेल फैला देंगे। उसके बाद ये जो अंडा को हम फोड़ के रखे हैं इसको इसमें डाल देंगे। एक सेकेंड के लिए अंडे को हम कढ़ाई में सेट होने देंगे। उसके बाद इस तरीके से कढ़ाई को घुमा देंगे। इससे क्या होगा कि एक्स्ट्रा जो बीच में अंडा है ना वो चारों तरफ कढ़ाई में फैल जाएगा। इस तरीके से बढ़िया से जब थोड़ा सा सेट हो जाए उसके ऊपर एक रोटी डाल दीजिए और हाथ से इस तरीके से ऊपर से थोड़ा सा दबा दीजिए। अगर आप हाथ से नहीं दबाना चाहते तो करछी या स्पैचुला से इसे दबा दीजिएगा। और ये देखिए दबाने से क्या होता है ना, आमलेट में ये रोटी जो है अच्छे से चिपक जाता है। फिर इसको आप पलट दीजिए और दूसरे साइड से भी थोड़ी देर सीकने दीजिए। उसके बाद इसे आप निकाल लीजिए और ये देखिए रोटी हमारा तैयार है Egg Roll बनाने के लिए। मैं एक और आमलेट वाली रोटी रेडी कर लेती हूँ। उसके बाद दो रोल हम एक ही साथ बना लेंगे। तो इसी तरीके से आपको Egg Roll के लिए रोटी तैयार कर लेनी है। ये देखिए अंडा को कढ़ाई में डालने के बाद थोड़ा सा कढ़ाई को हिलाते हुए हम चारों तरफ आमलेट को बराबर से सेट कर लिए हैं। अब हम इसके ऊपर रोटी डालेंगे, थोड़ा सा दबा देंगे ताकि आमलेट में अच्छे से रोटी चिपक जाए। फिर इसको पलट देंगे, थोड़ी देर पीछे की साइड से भी सिकने देंगे और अब हम इसे निकाल लेंगे। तो अब हम Egg Roll बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए आमलेट वाली एक रोटी ले लेंगे, इसके बीच में ये सब्जी जो बना के रखे थे इसको डाल लेंगे और इसके ऊपर हम ये चटनी बना के रखे हैं धनिया पत्ता और पुदीने का। ये Egg Roll में ये बहुत बढ़िया टेस्टी लगता है खाने में ये चटनी, तो आप ज़रूर डालिएगा धनिया पत्ते और पुदीने की चटनी। इसके ऊपर हम एक खीरा का स्लाइस लगा लेंगे, थोड़ा सा कटा हुआ बारीक प्याज डाल देंगे, लच्छे में काट के डालेगा तो और बढ़िया देखने में लगता है। इसके ऊपर थोड़ा सा टमाटो केचप और नींबू का रस गाड़ देंगे और अब हम इसे फोल्ड कर लेते हैं। एक साइड से ऐसे अंदर की तरफ मोड़ देंगे और उसके बाद इस तरीके से रोल हम बना लेते हैं। अब आप आधा रोटी के ऊपर बटर पेपर या सिल्वर पेपर से अच्छे से कवर कर लीजिएगा ताकि ये रोल खुले नहीं। और ये देखिए बढ़िया सा हमारा Egg Roll बनके तैयार है। और इस तरीके से आप घर में बाज़ार से भी अच्छा Egg Roll बना के तैयार कर सकते हैं। इस काठी रोटी से आप egg roll, paneer roll, chicken roll, कोई भी रोल बना सकते हैं। बहुत ही बढ़िया एकदम सॉफ्ट रोल बन के तैयार होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर।